हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर से indian polity के MCQs देखेंगे। तो पहला जो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आप लोगों के लिए वो ये देखिए, यूपी पीसीएस का मेंस 2013 में पूछा गया था। यूपी का जो पहले मेंस होता था वो भी, उसमें जो जीएस का पेपर होता था वो ऑब्जेक्टिव होता था। तो क्वेश्चन है, a federal system and dyarchy at the centre was introduced in India by. ये एक्ट्स के नाम दिए हुए हैं, ठीक है, इनमें से हमें बताना है कि कौन से एक्ट था। मतलब एक्ट ऑफ 1909 का मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट nineteen nine, 1909, ऐसे ही government of India act 1919, government of India act 1935 या फिर नन ऑफ द अबव। ठीक है, तो जो फेडरल सिस्टम की बात है, हमने पहले भी आपको बताया, आपने पढ़ा भी होगा कि फेडरेशन की बात पहली बार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में करी गई थी। ओके, तो जब आपसे पूछ लिया गया फेडरल सिस्टम कब इस्टेब्लिश हुआ, और ऐसे ही सेंटर में जो डायआर्की है वो भी 1935 में ही इंट्रोड्यूस करी गई थी, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा इसका वो हो जाएगा द एक्ट ऑफ 1935। तो इस तरीके से ये सिंपल क्वेश्चन था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए इसका आंसर सी है जो हमने बताया ही आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये भी देखिए यूपी के 2012 के मेंस में पूछा गया है यूपी पीसीएस में। तो आप समझ सकते हैं, देखिए इजी इजी क्वेश्चंस होते हैं, बहुत इजी मार्क्स पिकअप किए जा सकते हैं यहाँ से। इस क्वेश्चन में क्या है, the provision for the establishment of all India federation was included in. अब आप देख लीजिए, मैंने आपको अभी एक सिंपल सा बताया था, बताइए अब इसका आंसर क्या होगा। 1946, 1919, 1940, 1935। तो अभी अभी बात हुई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में ही जो है फेडरेशन की बात पहली बार कही गई है। ओके, तो इसका जो आंसर होगा वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 हो जाएगा। The provision for the establishment of all India federation was included in government of India act 1935। Answer इसका ए हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following acts provided for a federal polity. देखो एक ही क्वेश्चन देखिए बार बार रिपीट हो रहा है। ये देखिए 2010 में आया है, ठीक है, हाँ, यूपी का ही एग्ज़ाम है, यूडीए एलडीए का। 2010 में आया, 2011 में आया, 2012 में आया, 2020, 21, 22 तक ये क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं लगातार रिपीट होते ही रहते हैं। तो अगर आप इन क्वेश्चंस को करेंगे तो जो रिपीटेड क्वेश्चंस हैं उनको आप एग्ज़ाम में नहीं छोड़ करके आएंगे, ऐसा मेरा मानना है। आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करिए। तो देखिए इसमें फिर से वही घुमावदार ऑप्शन दिए गए, 1909 का एक्ट, 1919 का एक्ट, 1935 का एक्ट, 1947 का एक्ट। तो आप बताइए इसमें क्या आंसर होगा। अभी हम ये इतनी देर से बात कर रहे हैं कि जो फेडरेशन की बात है वो 1935 एक्ट में ही करी गई थी सबसे पहले। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ओके, इसका आंसर सी है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए यूपी के फिर से मेंस में 2008 में पूछा गया है। In the federation established under government of India act 1935 residuary powers were given to the. तो देखो दोस्तों जो रेजिडुअरी पावर्स होती हैं इसमें चार ऑप्शन दिए हैं हमें, federal legislature, provincial legislature, governor general, provincial governor. तो इसका आंसर देखिए कोई बताए, आ, कुछ लोगों को शायद नहीं मालूम होगा, तो थोड़ा हमें समझने की ज़रूरत है कि रेजिडुअरी पावर्स क्या होती हैं। रेजिडुअरी पावर्स देखो नाम से ही क्लियर है, रेजिडुअरी यानी कि जो पावर्स रह गई। जैसे कि बहुत सारी पावर्स होंगी, पता होगा हमें कि भाई लॉ एंड ऑर्डर है, एजुकेशन है, बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो बाद में आए हैं। जैसे कि आज की डेट में हम बात करें जीएसटी की, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, तो ये तो 1999 में ही आया है, उससे पहले जीएसटी को कोई जानता नहीं था, ठीक है। ऐसे ही आपका मोबाइल, ठीक है, तो जो मोबाइल की टेक्नोलॉजी है ये भी बहुत बाद में आई है। तो इनको गवर्न कैसे किया जाएगा इन सब्जेक्ट्स को, तो जो सब्जेक्ट्स मालूम थे उन उसको तो उन्होंने लिख करके डिवाइड कर दिया कि भाई ये जो है सेंटर के पास रहेंगे, ये स्टेट के पास रहेंगे। लेकिन जो सब्जेक्ट्स नहीं मालूम थे या फिर जो इसमें इंक्लूड होने से रह गए वो हो गई रेजिडुअरी, रेजिडुअरी सब्जेक्ट्स। तो जो भी कुछ रह गया जो उसमें नहीं लिख पाए हैं ये लोग, वो पावर किसके हाथ में दी गई? 1935 का जो एक्ट था उसमें सेपरेशन ऑफ पावर्स करी गई थी। प्रोविंसेस की जो पावर्स हैं और सेंटर की जो पावर है वो अलग-अलग कर दी गई थी, उनके सब्जेक्ट्स डिफाइन कर दिए गए थे, ठीक है। अब जो पावर्स रह गई वो किसके पास जाएंगी भाई? फेडरल लेजिस्लेचर के पास जाएंगी क्या, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के पास जाएंगी, प्रोविंस के गवर्नर के पास जाएंगी या गवर्नर जनरल के पास जाएंगी? गवर्नर जनरल मतलब आज की डेट में लाइक प्रेसिडेंट, उस टाइम पे गवर्नर जनरल होते थे। तो ये जो पावर्स थी 1935 के जो एक्ट में प्रोविजन था वो गवर्नर जनरल के लिए था कि जो भी रेजिडुअरी पावर्स हैं वो किसके पास में रहेंगी, वो गवर्नर जनरल के पास में रहेंगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, 1935 एक्ट आप पढ़ लेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं आपके बन जाएंगे यहाँ से, दो या दो पेज बस पढ़ने होते हैं आपको। तो हमने बताया था आपको आंसर देखो इसका सीधे रखा है governor general. Residuary powers were given to governor general in the federation established under government of India act 1935। तो इस तरीके से आप लोगों की समझ में आ गया होगा। अगर कहीं कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपको फुल्ली एक्सप्लेन करेंगे उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, ये देखिए यूपीएससी में पूछा गया है आईएएस प्री 2018 में। तो आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि बार बार जो है आईएएस हो, पीसीएस हो, अदर एग्जाम्स हो, सब में रिपीट हो रहा है। In the federation established by the Government of India Act of 1935, residuary powers were given to the, ठीक है, अभी अभी हमने बात करी थी कि जो रेजिडुअरी पावर्स हैं, जो पावर्स उसमें डिफाइन नहीं करी गई हैं या फिर डिफाइन करने से रह गई हैं, वो किसके पास जाएंगी? तो फेडरल लेजिस्लेचर के पास नहीं भेजी गई हैं, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को भी नहीं दी गई हैं, प्रोविंशियल गवर्नर्स को भी नहीं दी गई हैं, गवर्नर जनरल को दी गई थी वो। सिंपल है, आपको याद रखना है, सीधा टिक कीजिए और आपका दो मार्क्स यहाँ से बन जाएंगे। ठीक है, आ, फिर भी अगर कोई डाउट होगा तो आप हमसे पूछ सकते हैं, वी विल एक्सप्लेन दैट। इसका आंसर बी हो गया, जो हमने आपको बताया, बी मतलब गवर्नर जनरल। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये, ये क्वेश्चन जो है यूपी में पूछा गया है 2010 में, यूपी पीसीएस में। Which one of the following is not an important and permanent constituent in the constitutional history of India as adopted in the Government of India Act 1935? ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में इनमें से कौन सी चीज़ नहीं थी? Not an important and permanent constituent. ठीक है, देखते हैं। देखो, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की हम बात करेंगे, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की बात गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में नहीं करी गई थी। रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं करी गई थी, इसीलिए बाद में जो है भारत छोड़ो, ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट इसीलिए हुआ था। बाद में क्रिप्स मिशन आया था, अगस्त ऑफर आया था, ये सब इसीलिए हुए थे। बाद में जो है, क्योंकि हमारी डिमांड थी कि एक कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए जो इंडियंस ही बनाएंगे और इंडियंस के लिए बनाएंगे। तो ये बात 1935 एक्ट में नहीं करी गई थी। Elected representatives responsible to the legislature, हाँ, जैसे आज के टाइम में इलेक्शन की बात है, ऐसे ही उस टाइम में इलेक्शन होते थे। इलेक्शन की बात जो है 1935 में थी। Envisaging a scheme of federation, yes, federation के लिए तो फेमस है ही 1935 एक्ट, हम इतनी देर से बात कर रहे हैं। Nomination of official members to the legislature, yes, ये भी था। ठीक है, तो ये तीनों फीचर्स तो 1935 एक्ट में थे, सिर्फ ये वाला नहीं था। तो हम, हमसे जो आंसर पूछा जा रहा है not an important and permanent constituent, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया? कोई डाउट नहीं है, कोई डाउट। ठीक है, तो इसका आंसर ए हो गया। और ये एक्सप्लेनेशन है वही जिसे आप देख सकते हैं यहाँ से।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम आगे बढ़ते हैं। ये देखिए राजस्थान वाले एग्ज़ाम में पूछा गया, R A S Rajasthan administrative service का जो एग्ज़ाम होता है 2016 का, उसमें ये पूछा गया है। देखते हैं क्या है इसमें। One amongst the following was not a salient feature of the government of India act 1935। देखो बिल्कुल लगभग वैसा ही क्वेश्चन है। देखते हैं अब हम ये देखेंगे इसमें ये चार जो इस तरीके का जो क्वेश्चन है उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं कि हम चारों ऑप्शन देखते हैं, ठीक है, और उन चारों ऑप्शन में हम ये देखते हैं कि कौन सा चीज़ 1935 एक्ट में थी और कौन सी नहीं थी, ठीक है। और इसमें पूछा गया नॉट अ सैलिएंट फीचर, तो जो चीज़ नहीं होगी वो हमारा जो आंसर बन जाएगा। तो act provided for an all India federation, यहाँ हम छोटा सा टिक कर लेंगे, यस भाई फेडरेशन की बात करी गई थी। उसके बाद में residuary subjects were allocated to provincial legislatures, नहीं, अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी थी, जो रेजिडुअरी सब्जेक्ट्स हैं वो गवर्नर जनरल को दिए गए थे, ठीक है। It mark the beginning of provincial autonomy, yes provincial autonomy की उसमें बात थी, प्रोविंसेस को सेपरेट कर दिया गया था और डायरेक्टली वो क्राउन के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। It abolish the dyarchy at the provincial level and reduced at the centre, yes ये वाली बात सही है कि सेंटर में डायआर्की आ गई थी इसमें। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा नॉट अ सैलिएंट फीचर, वो ये हो जाएगा residuary subjects were allocated to provincial legislature, क्योंकि ऐसा नहीं है, ये गलत है, हमसे गलत वाला ही पूछा गया है। ये क्वेश्चन को पढ़ना देखो बहुत ज़रूरी है कि पूछा क्या गया है हमसे, अदरवाइज़ कई बार गलती हो जाती है। हम पहला ऑप्शन देखते हैं फेडरेशन 1935 एक्ट, यस हमने इसी को टिक कर दिया है, ऐसा नहीं होता है, गलती नहीं करनी है। कम गलतियाँ करोगे तो भी मार्क्स आपके बढ़ जाएंगे और मार्क्स बढ़ाना ही है अपना उद्देश्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो इस तरीके से क्वेश्चन हो गया, आई होप आपको समझ में आ गया है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए इसका आंसर बी है, जैसा कि हमने आपको बताया था। Residuary subjects were neither allocated to the central nor the provincial legislature. Residuary powers were vested in the viceroy. Viceroy he governor general होते थे। तो B is not the salient feature. Next question है 1935 एक्ट से रिलेटेड। ये देखिए यूपी में लोअर सबॉर्डिनेट सर्विस एग्जाम होता था एक, उसका प्रीलिम्स में 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। Why is the government of India act 1935 important? It is the main source of the constitution of India. चारों हम ऑप्शंस देखेंगे। It gave independence to India. भाई देखो 1935 एक्ट ने इंडिपेंडेंस तो नहीं दी थी, एक फेडरेशन की बात करी थी और जो क्राउन थी उसकी पावर्स जो है इंटैक्ट थी, वो सुप्रीम थी। It envisages partition of India, नहीं इसमें पार्टीशन ऑफ इंडिया की भी कहीं बात नहीं थी।
It abolished the native states, बिल्कुल ऐसा नहीं था। It is the main source of constitution of India, yes. देखो 1950 में जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट करा, जो कि हमारा 1949 में बन करके तैयार हो गया था, ठीक है, डॉक्टर अंबेडकर, नेहरू और पूरी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया था, उसमें काफ़ी कुछ लिखा हुआ है, बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है। और उसमें सबसे ज़्यादा जो आर्टिकल्स हैं, सबसे ज़्यादा जो कंटेंट लिया गया है वो 1935 एक्ट का ही है। तो हम सेफली इस आंसर को मार्क कर सकते हैं, it is the main source of the constitution of India. ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया आंसर इसका ए है। Government of India act 1935 is an important source for the constitution of India. Many provisions of Indian constitution like federal government, dyarchy at the centre, distribution, देखो ये सारे फीचर्स थे उसके अंदर। फेडरल गवर्नमेंट थी, डायआर्की एट द सेंटर, इनको आप याद कर लो, बहुत क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। Distribution of power between centre and states, ठीक है, यहीं से सेपरेशन ऑफ पावर की कॉन्सेप्ट आई थी। And establishment of a federal court have been taken from it. ठीक है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया है। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Which one of the following acts led to the separation of Burma from India? ये यूपीपीसीएस के देखो मेंस में 2011 में पूछा गया है। बर्मा आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, बर्मा आपको शायद नहीं पता होगा कि जब ब्रिटेन ने बर्मा को जीता था तो उसके बाद में उसको इंडिया का पार्ट बना दिया था। ठीक है, और बहुत बहुत पुरानी बात नहीं है कि दो तीन सौ साल पुरानी बात हो, 1935 से पहले तक, 1935 तक बर्मा बिल्कुल इंडिया का एक पार्ट था। जैसे कि आप मान लो कि गुजरात हमारा पार्ट है, महाराष्ट्र हमारा पार्ट है, नॉर्थ ईस्ट हमारा पार्ट है, आसाम है, वैसे ही एक और हमारा स्टेट था बर्मा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 में बर्मा को अलग कर दिया गया था इस देश से, और तब से बर्मा जो है जब इंडिपेंडेंट हुआ तो एक अलग कंट्री बन के वो निकला। तो ये चीज़ है, आंसर इसका सी है, Burma. Burma was separated from the India according to the provision of government of India act 1935। ठीक है, तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया जिसमें 1935 आंसर है। 1909 एक्ट नहीं है क्योंकि मैंने आपको बताया बर्मा जो है पार्ट था बिल्कुल, 1919 में भी था, 1947 भी नहीं है क्योंकि ये तो पहले ही अलग कर दिया गया, तो इसका आंसर सी है। अब हम आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। In how many provinces was the Congress ministry formed in the elections in the year 1937? तो देखो इसमें थोड़ा सा कुछ ग्लिच है, ये यूपी के लोअर सबॉर्डिनेट का पेपर है, 1935 एक्ट से रिलेटेड है ये। 1937 में जो इलेक्शंस हुए थे उसमें आप कोई भी हिस्ट्री की बुक पढ़ेंगे चाहे वो ncert हो, उसमें लिखा है कि 8 प्रोविंसेस में उन्होंने इलेक्शंस जीते थे।
लेकिन इसमें एट का ऑप्शन ही नहीं है। नौ छः तीन ग्यारह में से कोई नहीं है, इसका आंसर एट है। तो ये मान लो एक इसके जो ऑप्शंस थे वो गलत थे कुछ इस तरीके से। उन देखो आठ प्रोविंसेस के यहाँ नाम भी हैं। तो एट प्रोविंसेस में टोटल इलेवन प्रोविंसेस थी, तो उसमें से आठ में कांग्रेस की मिनिस्ट्री बनी थी, कांग्रेस की सरकार बनी थी, उन्होंने जीता था। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत था। हमने आज का पेपर सॉल्व किया। आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं आई हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं and we will try to explain everything to you. Thank you for watching this video.